नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर पड़ताल दुनिया भर की। आज आपके साथ हम चर्चा करेंगे दो अहम खबरों पर। पहला, यूक्रेन युद्ध में आया नया Twist. वह Twist क्या है? जब पोलैंड पर मिसाइल गिरती है, गिराई जाती है, हमला होता है, क्या होता है, किस तरह से मीडिया इसे रिपोर्ट करता है, पहली खबर यह। और दूसरी खबर जो देश और दुनिया के लिए बहुत अहम है, वह है COP27, यानी दुनिया को बचाने, जलवायु को बचाने के लिए जो सम्मेलन हुआ इजिप्ट में, उससे हमें हासिल हुआ क्या हासिल हुआ। इन दोनों अहम मुद्दों पे हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, सबसे पहले यूक्रेन युद्ध में जो नया Twist आया है, हमने देखा कि बाली में जो मीटिंग चल रही थी G20 की, उसमें अचानक ही जब ये खबर आती है कि पोलैंड में हमला हुआ है, पहले सबसे पहले खबर आती है कि हमला हुआ, मीडिया खबर देता है कि रूस ने शायद मिसाइल हमला किया, कुछ लोग मारे गए। बाइडन वहां पर एक इमरजेंसी मीटिंग करते हैं, एक घंटे से अधिक की मीटिंग चलती है, लेकिन उसके बाद जो Twist आता है वो बहुत दिलचस्प है। बताया जाता है, अंत में निकलता है कि वह हमला रूस ने नहीं किया, हमला था भी कि नहीं था यह भी अभी चर्चा का मुद्दा बना हुआ है। दरअसल यूक्रेन युद्ध में जो नया Twist आया है, क्योंकि हमें नहीं भूलना चाहिए कि जेलेंस्की यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं वो लगातार ये कह रहे थे कि रूस ने हमला किया और बाइडन उस पर संभल संभल कर चल रहे थे। हुआ क्या पोलैंड में यूक्रेन युद्ध के दौरान?
दिलचस्प बात जो आप कह रहे हैं ये है कि इसको लेकर पहले जो वातावरण बन रहा था, ख़ास तौर से एक एपी का रिपोर्ट भी था उस पर कि इंटेलिजेंस सोर्स सूत्र से ये मिला है कि ये मिसाइल जो है रूस से आई है, पोलैंड पर गिरी जो थी, या पोलैंड पर हमला है, रूस की मिसाइल है। और ज़ेलेंस्की इसकी पूरी तरह से वही बात कह रहे थे कि मिसाइल हमला रूस से पोलैंड के ऊपर हुआ है और ये ऐसा नहीं है कि वो यूक्रेन पर दागना चाहते थे, गलती से पोलैंड पे गिरा, पोलैंड पे आक्रमण है। अगर ये सही होता तो नेक्स्ट स्टेप जो कहते हैं होता कि इस उनका आर्टिकल फाइव NATO के जो एग्रीमेंट है उसके मुताबिक किसी भी NATO के देश के ऊपर अगर हमला होता है, सब NATO के देश एकत्र होकर डिसाइड करते क्या करना है। तो वो नेक्स्ट स्टेप होता, वो एक एस्केलेशन लैडर जिसे कहते हैं, एक धाप ऊपर जाने के वातावरण बनता और ये एक स्टेप आगे युद्ध की तरफ बढ़ने की संभावना होती।
मतलब युद्ध का युद्ध का बिल्कुल वातावरण बहुत गंभीर हो जाता।
तो बाली के सब लोग बैठे हुए वहाँ पर, इसके बीच पे ये होता है, तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है।
जी।
बाली पूरी तरह से फेल हो जाती है, COP27 भी फेल हो जाती है। अगर दुनिया में जंग की वातावरण फैलता है तो और कोई चीज़ तो होता नहीं उस पर।
इससे एक बात साबित होता है, यूक्रेन युद्ध मामूली युद्ध नहीं है। उसके अगर ये इस तरह से चलता रहा तो विश्व युद्ध युद्ध गलती से भी होने की संभावना रहती है।
जिसकी एक आशंका अभी भी आई थी, जिस तरह से माहौल बन रहा था कि एक NATO देश पर हमला, पोलैंड एक NATO देश है।
और ये एक मिसाइल गिरने पे इतना बड़ा जो न्यूज़ बनता है, देखिए हिंदुस्तान का, इंडिया का एक मिसाइल इस तरह पाकिस्तान में गिरा था करीब कुछ महीने पहले, तो वातावरण तो युद्ध के नहीं बना था।
जी,
अब क्यों बनता है? क्योंकि ऑलरेडी अब युद्ध चल रहा है, इसीलिए इसको विश्व युद्ध में परिणत होते होने में इतना वक्त नहीं लगेगा अगर सचमुच ये मिसाइल रूस की तरफ से पोलैंड के ऊपर हमला के रूप में गिरा था। बाद में जो निकलती है कि ये तो एक S-300 missile है, उसकी तस्वीर उसी वक्त आ गया था, पब्लिक हो गया था, जो स्क्रीन में आप देख ही रहे हैं, और उसको लोगों ने उसी वक्त आइडेंटिफाई किया है तो S-300 है, ये तो रूस बनाता नहीं।
जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है अभी। जी,
अब रूस आजकल इसको इस्तेमाल भी नहीं करता है। और जब कह रहे रूसी रूसी मिसाइल, ये ये कहना चाहते सोवियत मिसाइल, क्योंकि ये बनाना बहुत पहले ये बंद हो चुका है।
बंद हो चुका था।
और अगर वो देखा जाए किसकी आर्मरी में है, किसके पास ये मिसाइल्स है, रूस इसके इस्तेमाल नहीं करता पर यूक्रेन करता है, और पोलैंड जैसे और कुछ देश है जिनकी आर्मरी में ये मिसाइल मौजूद है। तो इसीलिए ये रूस पर दोष दे दोष देना को मतलब नहीं बनता, क्योंकि रूसी मिसाइल अगर दागना भी होगा तो S-300 नहीं दागेंगे, जो कि एंटी मिसाइल मिसाइल है।
हम्म,
तो
हम्म, उनके पास ज्यादा उन्नत मिसाइल है, तो ये इतना पुराना मिसाइल क्यों इस्तेमाल करेंगे?
उन्नत मिसाइल है, और क्यों पोलैंड पे दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, पाँच किलोमीटर दूरी में यूक्रेन बॉर्डर से गिरा है, क्यों हम मारेंगे, उसकी कोई अहमियत तो है नहीं। तो बाद में जो साफ खुलासा हुआ, बाइडेन ने जिसका साफ जिक्र भी किया कि हम देख रहे हैं, हम इसको कंक्लूड नहीं कर रहे हैं कि रूस की मिसाइल है, उससे साफ हो गया था कि इसको आगे वो ले जाना नहीं चाहते, क्योंकि जानते हैं ये मिसाइल पोलैंड से आया था। पोलैंड दागा था यूक्रेन के ऊपर युद्ध की वातावरण पैदा करने के लिए, ये तो अपना एक मिसाइल दागा था, दूसरे जो मिसाइल्स आ रहे थे उसके ऊपर अटैक के लिए, वो इंटरसेप्ट करने के जगह पर पोलैंड पे गिरा। ये भी हो सकता है, एक्सीडेंट भी हो सकता है।
पोलैंड पर ही गिर गया।
इसके बारे में जानकारी हमें इस तरह से अथॉरिटी के साथ हमारे पास ये है नहीं। पर इस पे जो और एक जो महत्वपूर्ण बात है कि एपी के रिपोर्टर ने एक इंटेलिजेंस सूत्र के आधार पे ये कैसे कहा, और इस पे एक इस पे दो चीज़ निकल के आती है।
जी, जी।
एक तो है कि अमरीकी इंटेलिजेंस पे उनकी जो वेस्टर्न न्यूज़ एजेंसीज हैं वो कितना डिपेंड करती है और उनकी खबर ही हमें खबर ही हमें वो अपना खबर बना के देती है।
उनकी जो निर्भरता है। हम्म।
और क्योंकि एपी रॉयटर्स की एक अहमियत है दुनिया में तो वो खबर पूरी दुनिया में फैल जाती है बड़े बड़ी बहुत तेज़ी से। ये भी ये हुआ।
हम्म।
बाद में उस रिपोर्टर का निष्कासित किया गया, उन्होंने निकाल दिया कि एक इंटेलिजेंस सूत्र से जो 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 कि जिसका नाम नहीं लिया जा रहा है, वो अनआइडेंटिफाइड सोर्स जब ले रहे हो, कम से कम दो या तीन होना चाहिए।
हाँ, जेम्स को निकाल दिया उन्होंने, एपी ने। हम्म। हम्म।
पर इसके ऊपर बहुत सारे सीनियर एडिटर दस्तखत कर चुके कि हाँ ये खबर दी जा सकती है।
हम्म। तकरीबन तीन लोगों के साथ ये डिस्कस हुई थी खबर और पास हुई थी।
उस उसकी भी विजुअल्स है जो लीक हो गई है।
जी।
तो ये देखते हुए मैं इस दो निष्कर्ष पे पहुंचना चाहता हूँ। एक तो है कि वेस्टर्न जिसको मीडिया कहते हैं, जिसको लोग इंडिपेंडेंट मानते हैं, वाकई कितना इंडिपेंडेंट है, कितना अमेरिकी सरकार या अमेरिकन अमेरिकन डिफेंस और इंटेलिजेंस सोर्स पर निर्भर करते हैं इन सब चीज़ों पे।
जी।
एक तो ये है। दूसरी बात यह है कि जंग के कितने पास हम खड़े हैं और इस वक्त यूक्रेन को लेकर जो शांति की बातचीत होनी चाहिए, कैसे रिजॉल्व की जाती है, जानी चाहिए, होनी चाहिए, उस तरह कोई आग्रह किसी की नज़र नहीं आती है। सिवावे सिवा कि जो आप कह सकते हैं कि जो नॉन अलाइंड वर्ल्ड एक ज़माने में थी, अभी ग्लोबल साउथ जिसको कहा जाता है, थर्ड वर्ल्ड कहिए, इन सब देशों से ये बात तो आ रही है, पर और कहीं से ये बात अभी भी नहीं आ रही है, ख़ास तौर से NATO के तरफ से। और NATO अगर बीच बचाव नहीं करेगा तो ज़ेलेंस्की ने साफ दर्शा दिया इस इंसिडेंट से वाक़े में कि वो जंग को बढ़ाना चाहते हैं।
जी। पूरे वाक़े में, पूरे इंसिडेंट में। हम्म।
उनको लगता है NATO परिवार को अगर जंग में शामिल नहीं किया जा सकता किया जाता है खुद नहीं बच पाएंगे।
तो वो खुद नहीं बच पाएंगे या कुछ मकसद नहीं पूरा हो पाएगा उनका।
तो उनको उनका मकसद या इंटरेस्ट यह है कि जंग को बढ़ाया जाए, कि NATO उसमें एक्टिवली इन्वॉल्व हो, और इसीलिए लगातार बयानबाजी करे जा रहे थे जब उनको मालूम था कि ये मिसाइल रूस से नहीं आई है।
हम्म। क्योंकि उनसे ज़्यादा अच्छी तरह से किसी को नहीं मालूम होगा जिस तरह से वो तमाम जगह पे खबर कर रहे थे। और मुझे लगता है प्रबीर, इससे एक चीज़ जिसको हम लगातार तमाम जो शोज हमने किए हैं यूक्रेन युद्ध को लेकर, उसमें बार-बार आप कहते रहे, हम सब कहते रहे हैं कि युद्ध में जो रिपोर्टिंग है वह कितनी समस्याग्रस्त होती है, किस तरह से जो वेस्टर्न मीडिया है वो एक ही तरह से खबर दिखाता है। शायद जो एपी के रिपोर्टर ने खबर की वो सबसे जीता जागता इकलौता इतना बड़ा उदाहरण है कि गलत ढंग से जो खबरें प्लांट की जाती हैं वो कितना बड़ा नुकसान पहुंचाती हैं।
सही है कि और कितने खबर और ऐसे हर रोज प्लान की जा रही है जिसका ये अहमियत नहीं है तो उसको कोई चैलेंज नहीं करता।
जी।
मैं लगातार इसकी उदाहरण दे सकता हूँ, पर वो तो बेकार होगा क्योंकि हर रोज़ कोई ना कोई खबर आएगा। अब सबसे बड़ी खबर आती है रूस के पास मिसाइल नहीं है, ख़त्म हो गया। रूस जब मिसाइल दागता रहता है, उसकी ग्रिड को पर का ग्रिड को नास्त नबूद कर दिया, तब खबर आती है कि इस पर मिसाइल तो है पर आर्टिलरी शेल्स और दूसरे एमुनिशन नहीं है।
जी।
तो ये लगातार जो खबरें हैं युद्ध को कंटिन्यू करने को उसमें हवा देती है, उकसाने वाली खबर है।
उकसाने वाली हैं खबरें। जी।
और शांति की ओर बढ़ा कैसे जाए जाया जा सकता है उसके उस दिशा में नहीं है।
जी, इसी संदर्भ में एक और जो बहुत दिलचस्प चीज़ हुई है, जो एक प्रैंक कॉल आया, यानी शरारती भरा जो कॉल गया पोलैंड के राष्ट्रपति Duda के पास, जिसमें दो लोग जो कि जाने जाते हैं इस तरह के प्रैंक कॉल करने के लिए, उन्होंने Macron की आवाज़ में, यानी फ्रांस के राष्ट्रपति की आवाज़ में Duda से बातचीत की। यह बातचीत भी बहुत दिलचस्प है और मैं चाहती हूँ कि इस पे भी हमारे दर्शकों तक पहुँचे कि दरअसल जो युद्ध का माहौल है इसमें अंदर से लोग क्या सोच रहे हैं। पोलैंड इसलिए अहम है, Duda इसलिए अहम है क्योंकि वो NATO का हिस्सा है, और ये जो प्रैंक कॉल है ये बताती है कि खुद NATO के देश दरअसल इस युद्ध से परेशान हैं। वो बहुत अपने आप को कंफर्टेबल नहीं फील कर रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि मामला कुछ गड़बड़ा रहा है। तो ये जो प्रैंक कॉल वाला पूरा वाकया हुआ है जिसमें Macron की आवाज़ में दो प्रैंक कॉलर्स कॉल करते हैं, बताते भी हैं, अंत में कहते भी हैं कि हम बहुत थके हुए हैं, और इसके बाद ये सारा का सारा जो वार्तालाप है, इसका जो टेक्स्ट है, ये पब्लिक डोमेन में सार्वजनिक किया जाता है।
देखिए, ये प्रैंक कॉल्स पहले करते रहे हैं, इनका ये बहुत दिन का एक क्या कह सकते हैं एक्सपर्टीज है प्रैंक कॉल्स की।
हाँ, इन्होंने इससे पहले ब्रिटेन के जो तत्कालीन डिफेंस मिनिस्टर थे बेन वॉलेस को भी किया था इन्होंने।
बेन वॉलेस, उनको भी किया था और बहुतों को किया है, और बहुतों को इस तरह से क्या कह सकते हैं उनको एम्बेरस किया है, क्योंकि उनका पब्लिक पोजीशन और उनकी एक्चुअल पोजीशन में फ़र्क क्या है इस प्रैंक कॉल्स पे साफ हो जाता है। Duda के बारे में भी वही है, पब्लिकली तो वो कह रहे थे बहुत गलत है, रूस ने क्या है, रूस के साथ ये करना चाहिए, NATO के देशों को इकट्ठा होना चाहिए, फलाना धमाका। और अंदरूनी ये बात वो कह रहे थे कि हम जानते हैं रूस के साथ इस वक्त भिड़ना नहीं चाहिए, इसीलिए रूस के साथ हम बातचीत करना चाहते हैं, जारी रखना चाहते, जंग की ओर हम बढ़ना नहीं चाहते, ये चीज़ साफ है।
उनको मालूम था क्या हो रहा है, कहाँ से आया है, ये भी मालूम था, ये भी कहा है। हम नहीं कह रहे कि रूस ने ये दागा है। तो ये पब्लिक पोजीशंस और प्राइवेट पोजीशंस जो अलग है, ये इन प्रैंकस्टर्स लगातार उसी को एक्सपोज करते हैं कि आप कुछ अंदर कुछ कहते हो, बाहर और कुछ कहते हो। ऐसा नहीं कि आप दोनों चीज़ें, हो सकता है अलग भाषा में कहो,
हाँ, कि कूटनीति अलग-अलग भाषा की ओर प्रेरित करती है, लेकिन यहाँ तो स्टैंड ही पूरा अलग है, रुख आपका पूरा अलग है।
इस्तेमाल,
अंदर से आप कहने कि हमें पता है कि रूस ने नहीं किया, और अंदर से आप खुद को युद्ध से पीड़ित भी बता रहे हैं।
और बाहर से आप कह रहे हो कि रूस ने, रूस के ये मिसाइल हमारे ऊपर गिरा है, रूस मेड मिसाइल। अब ये नहीं कह रहे हो कि ये सोवियत वक्त की मिसाइल्स है, बहुत पुरानी मिसाइल्स है, रशियन मेड मिसाइल। अब देखेंगे हर अखबार में उस वक्त जो आया था, पर्टिकुलरली वेस्टर्न एजेंसीज की जो रिपोर्ट्स हमारे पत्रकार भी वही कैरी करते हैं और इंटरनेशनल प्रेस जिसे कहते हैं जो कैरी करते हैं, वो लगातार रूसी मेड मिसाइल्स कह रहा था।
हम्म। जी। हम्म।
ये नहीं कह रहा था कि सोवियत संघ के ज़माने की मिसाइल्स है, ये नहीं कह रहा था ये मिसाइल सोवियत यूनियन के जितने मित्र देश थे सबके आर्मरी में है, जो इस वक्त NATO के पास है, शरण में है, NATO, NATO में शिरकत कर रहे हैं।
शरण में है। हम्म।
पर ये Duda की बात से साफ हो जाती है कि एक तरफ जंग की आवाज़ और एक तरफ कहना कि हम जंग नहीं चाहते, रूस को हम पब्लिकली इसीलिए दोष दे ना दे, हम कह, ये कहना नहीं चाहते कि रूस से हुआ है, क्योंकि रूस से जंग होगा तो सबकी नुकसान होगी। जेलेंस्की के बारे में भी अंदरूनी बातें कही जा रही है कि अमेरिकन इंटेलिजेंस, वो भी एक सोर्स से ये कहा जा रहा है कि जेलेंस्की की पब्लिक क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो रही है, क्योंकि सब जानते हैं रूस ने नहीं दागा, फिर भी जेलेंस्की कहे जा रहा है कि रूस की मिसाइल है, रूस ने दागा है, युद्ध करने के लिए दागा है।
मिसाइल है। जी।
यूक्रेन चाहता है कि NATO और रूस में युद्ध हो, जो कि हम लोग नहीं चाहते। तो ये असलियत और गलत क्या है, तो उसको दिखाई, हिपोक्रेसी क्या है, उसको एक्सपोज करने में इस प्रैंकस्टर्स की भूमिका है।
हम्म।
बहुत बड़े करके आंकना नहीं चाहिए, क्योंकि हमें मालूम है हकीकत क्या था।
हम्म। जी।
लोग जो मानना नहीं चाहते उनकी बात अलग।
जी। तो अब हम आते हैं दूसरे मुद्दे पर, जो COP 27 हुआ, इजिप्ट में हुआ। आप कैसे देखते हैं इसको, क्योंकि इसके सामने चुनौती बहुत तगड़ी है। हम सब जानते हैं कि तापमान पृथ्वी का बढ़ता जा रहा है, बहुत गहन संकट है कार्बन एमिशन को लेकर, विकास को लेकर। कैसे आप देखते हैं COP 27 को, क्या हासिल हुआ हमें?
देखिए, COP 27 का मुख्य चीज़ अगर हम देखें, जिसको कहते हैं एक लॉस एंड डैमेज फंड, ये हंड्रेड बिलियन डॉलर्स की सालाना वो लोग देंगे, और उसमें जो क्या कहते हैं रिच मुल्क है वो उस पर पैसा देंगे, दूसरे लोग भी पैसा शायद दे सकते हैं, क्या होगा उनको देना है नहीं देना है अभी भी लिखित नहीं है, वो अभी भी अनस्टेटेड है। तो सिर्फ एक हंड्रेड बिलियन डॉलर पर साल का एक फंड होना चाहिए, लॉस एंड डैमेज फंड, ये इससे निकला है। पर दूसरी चीज़ जो आप पूछ रहे हैं, जो कहते हैं कि क्लाइमेट चेंज ना हो या क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसकी इम्पैक्ट कम हो, उसके लिए कार्बन एमिशन को कम किया जाए, उस पर कोई प्रगति नहीं हुई है। हकीकत तो ये है कि अभी भी जो आंकड़े आ रहे हैं, बहुत बड़ा संकट है।
जो कि हमारे सामने बहुत बड़ा संकट है,
और ये संकट के सबसे बड़ी जो पहलू ये है कि जो इस संकट को पैदा कर रहा है, अमीर देश जिसे कहे, वो ठंड देश ज़्यादा है, जिसको कहते टेम्परेट क्लाइमेट में वो रहते हैं, उन पर ग्लोबल वार्मिंग का इफेक्ट इन देशों पे जो कि ट्रॉपिकल देश है, इक्वेटोरियल देश है, उनमें ये इम्पैक्ट वहाँ कम, यहाँ ज़्यादा होगा। पैदा कौन कर रहे हैं? सबसे ज़्यादा कार्बन एमिशंस पैदा हुए हैं अमीर देशों में से।
अमीर देशों में,
तो अब इस वक्त वो लार्ज एमिटर्स की बात कर रहे हैं, तो वो भूल जाते हैं लार्ज एमिटर्स पे इंडिया, चाइना भी आता है कि हमारा पॉपुलेशन कितनी है।
कि आबादी हमारी ज़्यादा है। हम्म
इंग्लैंड की 60-70 मिलियन आबादी, हमारी यहाँ पर आबादी 1.5 बिलियन है, चीन की भी करीब इतना ही है।
जी,
तो अगर हम रूस, फ्रांस, रूस को छोड़ दीजिए, रूस इतना छोटा नहीं है जितना इंग्लैंड है, इंग्लैंड फ्रांस इनसे कंपेयर करें तो कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि छोटे छोटे मुल्क है। लार्ज कार्बन एमिटर बनने का बोलने का मतलब है कि अमेरिका तो आएगा ही, यूरोपियन यूनियन को अगर आप कहें तो ठीक आएगा, इसके बाद चाइना इंडिया को लपेट में ले, क्योंकि सब मिल के जिम्मेदार है, जिम्मेदार है।
एक साथ सबकी जिम्मेदारी है।
पर कार्बन अगर आप देखें कितना किसने एटमॉस्फेयर में डाला है, तो साफ है कि जिसको उन्नत देश, डेवलप्ड कंट्रीज या रिच कंट्रीज कहें, उनका हिस्सा सबसे ज़्यादा है। चीन डालना शुरू किया कार्बन एमिशंस बड़े पैमाने पर रिसेंटली, भारतवर्ष भी रिसेंटली डालना शुरू किया। तो इनको कैसे कम किया जाए, ये सिर्फ एक बहाना है ये कहने के लिए हम कम नहीं करें।
कि हम अपनी जिम्मेदारी नहीं, हम अपनी जिम्मेदारी नहीं उठाएंगे और हमने जो नुकसान किया है विश्व के पर्यावरण का, उसका कुछ भी हम भरपाई नहीं करेंगे उस पर।
भरपाई सबको मिलके करना है, सब देश को करना है।
हम्म सारे दोषी हैं,
और कार्बन एमिशंस जो है सबको, जितना बड़े लार्ज एमिटर्स है सबको इस भरपाई करने में इसको मदद करना चाहिए, पैसा देना चाहिए।
लगाएंगे।
और कार्बन एमिशंस अगर घटाने हैं तो सब बड़े एमिटर्स को इस पे लगाना चाहिए। तो ये एक बहाना है इससे बचने के लिए कि हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है।
इसीलिए भी है वो इसको कंटिन्यू करना चाहते, इसीलिए इस डेडलॉक को इस पे ना आगे बढ़े पर डेडलॉक रहे कि जितना हम और एमिशंस कर ले कर, कर सकते हैं वो कर लेते हैं और अगला पाँच साल दस साल इसके बाद तो वैसे भी तो कम करना पड़ेगा, सबको साफ है।
हम्म।
और रूस और भारतवर्ष और चीन इन दोनों को लपेट में लेते हैं क्योंकि इनको इतना बड़ा पॉपुलेशन है, इनको भी कार्बन एमिशंस करना ही है, तो उनके आड़ में हम अपना एमिशन जारी रखें। इस COP27 में और एक महत्वपूर्ण बात जो अब मैंने कहा कि एमिशंस पे कोई कंट्रोल करने की बात नहीं हो रही है, अभी भी सिर्फ हवाई बात कही जा रही है कि कम करना चाहिए, पर उस पर किस आधार पे कौन कितना कम करेगा इस पर कोई बंदिश इस वक्त नहीं है, बल्कि कह रहे हैं जो चाहे जितना कम करे उसका वो स्वेच्छा पे छोड़ दिया है, वो कमिटमेंट्स हमारे सामने लाए और सब ऐड करके हम देखेंगे किसको और करना चाहिए किसको कम करना चाहिए।
जी। जी। हम्म, सबकी स्वेच्छा पे छोड़ दिया गया है।
तो ये जो चीज़ें हैं ये सिर्फ इस बात को छुपाता है कि जो रिच अमीर मुल्क है जो अभी भी कार्बन एमिशंस कम नहीं कर रहा है वो अपना कार्बन एमिशंस करता रहे कि उनकी स्वेच्छा से वो कम करेंगे।
जी।
जब उनको पास लगेगा कि हमारे पास अभी साधन बहुत सारे हैं अब कम कर सकते तब कम करेंगे और दबाव झेल
तब कम करेंगे, यानी अभी पृथ्वी को और झेलना पड़ेगा और ये जो सारे क्लाइमेट चेंज के भयानक असर हैं वो चलता रहेगा।
वो चलता रहेगा। और उस पर दो चीज़ और मैं जोड़ना चाहूँगा। एक है कि दो डिग्री तो पहुँचेंगे, इसको मान के चलना चाहिए।
हम्म।
डेढ़ डिग्री की जो बातें चल रही थी इस रफ्तार से बढ़ने वाली
जो तापमान बढ़ रहा है,
ताप देखने को जो देख रहे हैं हम, जिस रफ्तार से बढ़ रही है तापमान, उससे ये दस, दस एक साल में ही आपका डेढ़ डिग्री क्रॉस कर जाएगा।
जी,
तो दो डिग्री पहुंचने का संभावना है या ढाई डिग्री तक पहुंचेगा, ये देखने की बात है।
तो ये आशंका दुनिया के सामने मौजूद है और ये हकीकत है तकरीबन।
लगता है कि दो डिग्री तो हकीकत है, इसके बाद कितना होगा वो आशंका है।
जी।
दूसरी बात और एक निकल के आई है कि जो ये, ये लोग कहते हैं कोयला खराब है, नेचुरल गैस ट्रांजिशनल फ्यूल है। इस बार जो रिपोर्ट पेश हुई है, स्टैनफोर्ड रिसर्च इंस्टीट्यूट का रिपोर्ट है और भी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का रिपोर्ट है, ये बताता है कि नेचुरल गैस जितना लीक कर रहा है, जब नेचुरल गैस आप इस्तेमाल करते हैं लीकेज भी होता है, जब आप नीचे नेचुरल गैस अंदर से एक्सट्रैक्ट करते हैं तभी लीकेज होता है, तो वो लीकेज इतना ज़्यादा है कि कार्बन आपको कोयले के बनस्बत
एक्सट्रैक्ट करते हैं, निकालते हैं जब धरती के नीचे से, कोयले को जलाने से जो नुकसान होता है।
उससे ज़्यादा अब नेचुरल गैस से होगा उस लीकेज को अगर बंद नहीं करते। तो वो कितना है? कह रहे हैं कि छः गुना शायद ज़्यादा है, चार से छः गुना ज़्यादा है, और अगर दुगना होता है तो वो ही काफ़ी है कोयले के बराबरी करना। तो इसीलिए नेचुरल गैस को जो ट्रांजिशनल फ्यूल बताना चाहते हैं, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा हिपोक्रेसी है, बहुत दिखावा है इसमें, क्योंकि हकीकत में जिस रास्ते पर जा रहे हैं, जितना नेचुरल गैस की लीकेज हो रहा है इस वक्त, जिस पर कोई बंदिश इस वक्त नहीं है, तो उसको देखते हुए लगता है कि क्लाइमेट चेंज का जो दो डिग्री की हम बात कर रहे हैं, ये नहीं चेंज होगा जब तक आप नेचुरल गैस को भी आप इस दायरे में नहीं आओगे।
हम्म।
उसको फॉसिल फ्यूल जो वाकई वो फॉसिल फ्यूल है, उसको आप उस दर्जे से दर्जा नहीं दोगे। और सिर्फ कोयले के बात कह के आप, हाँ, आप नेचुरल गैस को अच्छा चीज़ कह के आप जो अपनी कार्बन एमिशंस कहें, ग्रीन हाउस एमिशंस कहें, उसको छुपाना चाहते हो, वो जब तक नहीं बंद होगा तब तक ये खतरा बना रहेगा।
जी। सिर्फ कोयला कोयला कोयला। जी। जी।
तो इसीलिए मेरा ख्याल से कई चीज़ें इसमें से है जो हमें लेना चाहिए, पर मुख्य रूप से ये है कि लॉस एंड डैमेज फंड निकला है, अच्छी बात है कि अगर सचमुच गरीब देशों को इससे कुछ मिलता है, अच्छी बात है, मिलना चाहिए, नहीं तो उनकी हालत सबसे ख़राब होने वाली है।
जी।
पर दो डिग्री की, ढाई डिग्री, डेढ़ डिग्री, ये कहाँ पहुँचेगा, ये बात अभी भी ओपन है, खतरा ओपन है, और इसमें कोई पदक्षेप इस COP27 में निकला नहीं, निकला नहीं।
जो खतरा है, जी। कोई इंटरवेंशन नहीं हुआ, कोई इसमें हस्तक्षेप नहीं हुआ। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर जी। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जो दोनों खबरें हमारे सामने बता रही हैं और शायद जिसकी वजह से आपको इस पड़ताल को, पड़ताल दुनिया भर को देखना चाहिए कि असली खबर क्या है, खबर को हम कैसे देखें, झूठ के जरिए किस तरह से युद्धोन्माद फैलाया जाता है और झूठ के जरिए किस तरह से गरीब मुल्कों को दबाने की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे साजिश होती है। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए NewsClick, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।